मंगलवार को हर्याना बीज़ेपी के विधायकों की बैठक हुई इस बैठक में भी S.Y.L. के फैसले को पंजाब से कैसे लागू कराया चाए इस पर मन्थन किया गया हर्याना बीज़ेपी के विधायक इसे लेकर आज पंजाब के राज जिपाल वीपी सिंग बदनौर से भी मुलाकात करेंगे पंजाब विधान सवा का एक विशेस सत्र उनके द्वारा बुलाया गया है पंजाब के सभी राजनेतिक दलों की तरफ से और इसमें जो भी उनका कोई फैसला होगा उस पे नजर रखते हुए आगे की कुछ कारवाई इसके उपर तैक की जाएगी और अभी एक मोटे तोर पर ये बात भी तैय हुई है भारती जनता पायटी के विधायक पंजाब के मानने राजपाल जी से भी मिलेंगे कि कोई भी इस परकार का संगिय धांचे को कमजोर करने वाड़ा को फैसला अगर वहां की विधानसवा लेती है तो उसके उपर मानने राजपाल जी हमारे ना किया जा सके तो कही ना कहीं जिस तरह से एस वाइल के मुद्धे पर धौनो राज्यों में सियासत होने जा रही है कहीं ना कहीं जो बीजेपी है या फिर हंकर हम बात करें प्रदेश सरकार उस पर पैनी नजर रखे हुए हैं कैमरा परसन प्रमोत के साथ ललिश शर्मा जी मीडिया जंडिगर्ण हो रही बयान बाजी पर राज्य सरकार और फैसले को लागू कराने के लिए केंद सरकार को घेर रहा है हरियान के पूर्व मुख्य मंत्पडी भुपेंद सिंग हुजा ऐस्वायल के मुद्दे पर हरियान के सभी दलों को एक साथ आने और केंदर पर फैसले को लागू कराने के लिए दबाब बनाने की बात कह रहे हैं हुट्डा ने अलान किया कि सरकार ने अगर कुछ नहीं किया तो 11 दिसंबर को वो जीन में पानी के मुद्दे पर रन्नीती तै करेंगे संदर्व में 11 दिसंबर को जीन में अपने कारे करताओ की मिटीम बलाई है ताकि आगे की रन्नीती हम क्यार करें और पूरे प्रदेश में जल के लिए अपने जो अधिकार के लिए जो हमारा अधिकार है उसके लिए संदर्श की ट्यारी करें हम सब साथी समय लेकर देश के परदा मंत्री को और राश्टपती की खुण दिने हरियान के पूर मुख्य मंत्री बुपिन सिंग हुड़ा ने पंजाब की ओर से एस्वायल के मुद्दे पर की जा रही बयान बाजी को संगिय धांचे के खिलाब बता कर पंजाब में राश्टपती शासर लगाए जाने की मांग की है जोंडिकर से लाली शर्मा के साथ बिर रपोर्ट जी मीटिया